माता की, हर हर महादेव।
उन्होंने पीछे से वार किया। इनका शुरू से ही ये काम रहा है। साले पहले पहाड़ी पे छुप के वार करते थे, आज पीछे गर्दन में वार कर रहे हैं। पीछे से गर्दन काटी गई, आपके सबके सामने वीडियो है।
हमारे मंदिरों को तोड़ता हुआ दिखा देंगे। अरे अपनी मज़ारों को तोड़ के दिखाओ ना। क्यों भाई, ऐसा क्यों? सिर्फ एक ही धर्म को टारगेट करोगे, क्यों करोगे भाई?
तो क्या संदेश है ऐसे लोगों के लिए आपका?
ऐसे लोगों के लिए सीधा सा संदेश है, अब छोड़ेंगे नहीं। अगर अब की बार ऐसा हुआ ना तो अब
इन्होंने हिंदुस्तान में रहते हुए, भारत में रहते हुए तालिबानी जो मानसिकता अपनाई है, इससे आज पूरे देश में रोष है और गुस्सा है।
अधर्म पर मौन बनकर जो मात्र निहारे जाते हैं, भीष्म हो, कर्ण हो या द्रोण, सब मारे जाते हैं। नमस्कार, मैं Aayush sharma और आप देख रहे हैं Swaraj Media Network. इस वक्त हम राजधानी दिल्ली के उत्तम नगर क्षेत्र में मौजूद है, जहां पर एक संकल्प सभा आयोजित की जा रही है, जो उदयपुर में kanhaiya lal की निर्मम हत्या कर दी गई थी दो जिहादियों द्वारा। उसके विरोध में पूरी दिल्ली में रोष प्रदर्शन हो रहे थे। आपने हमारे चैनल पर पहले भी देखा था किस प्रकार से जंतर मंतर पर और दिल्ली के अन्य स्थानों पर रोष प्रदर्शन किया गया था। आज उत्तम नगर में एक संकल्प सभा का आयोजन किया गया है, जिसका उद्देश्य बताया जा रहा है कि जो हिंदू जो जागे हुए नहीं है, अर्थात जो धर्म के प्रति जो लोग जिनका जो चित्त है वो उठा हुआ नहीं है, उनको जगाने का प्रयास किया जा रहा है। तो इस सभा के कुछ लोग इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं और इस सभा का क्या उद्देश्य है वो जानने की कोशिश करते हैं। जी सर, क्या नाम है आपका?
मैं सोनू सोलंकी, नजफगढ़ जिले में मंत्री हूँ बीजेपी।
तो सर, आज यहाँ पर एक संकल्प सभा आयोजित की जा रही है। बताया जा रहा है कि kanhaiya lal की जो हत्या की गई थी, क्या उद्देश्य है और क्या कारण है इन चीज़ों का?
देखिए, एक तो हमारे जो kanhaiya lal जी हैं भाई, उनकी जो निर्मम हत्या हुई है उसको एक श्रद्धांजलि है। देखिए, एक पर्टिकुलर एक मैं सीधा टारगेट एक कौम को कर रहा हूँ जिन्होंने एक निर्मम हत्या की है सिर्फ गला रेत के और धोखे से, जिसके घर में घुस के ये बहाना करके कि हम उनके पास आए हैं, हमारा नाप ले लीजिए, दर्जी थे, उन्होंने पीछे से वार किया। इनका शुरू से ही ये काम रहा है। साले पहले पहाड़ी पे छुप के वार करते थे, आज पीछे गर्दन में वार कर रहे हैं। पीछे से गर्दन काटी गई, आपके सबके सामने वीडियो है। तो ये एक सभा इसलिए रखी गई है कि भैया हमारे कन्हैया जी को श्रद्धांजलि है, भावपूर्ण श्रद्धांजलि है। और मैं चाहता हूं कि आज इस श्रद्धांजलि के साथ मैं इनको खुली चुनौती देता हूं कि कभी सामने से तो वार करे आके, हमें देखे तो सही, हमें चेहरा तो दिखाएं। अब वार करने के बाद चेहरा क्या नजर आएगा? जब आदमी कट जाता है तो फिर चेहरा क्या दिखेगा? सामने वार करके देख।
पर अगर दोनों तरफ से वार होने लग गए फिर तो सामाजिक सौहार्द देश का बिगड़ेगा।
आज नहीं तो कल ये वार होगा, निश्चिंत होगा।
ज़्यादा से ज़्यादा 2 साल। ये वार आज नहीं तो कल होगा। मैं अपने सारे सनातनी भाई को कहता हूँ, आज मंदिर में, मंदिर के शपथ लेके कहता हूँ कि सब एक हो जाओ, कोई धर्म में मत बटो। लेकिन ये जो कल होने वाला है इसको आज ही कर दो, हमारी आने वाली जनरेशन का क्या होगा? ये उस बेस पे मैं कहना चाहता हूँ कि सारे भाई मेरे इकट्ठे हो जाओ।
अच्छा, किस प्रकार के वार की बात करते हैं आप?
ये वार सीधा खुला आमने फेस टू फेस की जो लड़ाई है उनको भी तो दिखाओ। वे 30 करोड़ की आबादी में वो जितना हमारे ऊपर हमला कर रहे हैं, आज नहीं कल डेली हर महीने एक हत्या हो रही है, और सिर्फ किस लिए हो रही है? गला काट के हो रही है। फ्रंट में कभी कोई आके बोलता नहीं है कि क्या हो रहा है। मैं उनसे सीधा ये कहना चाहता हूँ कि फ्रंट में आए, आमने सामने की लड़ाई लड़े। वे 30 है, हम भी 30 हैं, कुछ तो खत्म होगा सालों का। मैं उनको खुली चुनौती देता हूँ मंदिर में आज।
अच्छा, तो nupur sharma की जो एक कंट्रोवर्सी हुई थी जिसको लेकर कह रहे हैं देश के जो मुसलमान हैं वो भड़के हुए हैं, अब ऐसे में कोई पोस्ट डाल रहा है तो उस चीज़ से आपत्ति हो रही है।
देखिए, नूपुर जी ने क्या जवाब दिया था, जो उनके कुरान में लिखा हुआ है वही तो बताया था, और वो खुद नहीं पढ़ सकते क्या इस चीज़ को कि कुरान में क्या लिखा हुआ है? तो उनको बताओ ना, उनके कुरान में लिखी हुई चीज़ किसी ने अगर वर्डिंग अगर सोशल मीडिया पर डाल दी तो कोई गलत किया है क्या? मैं तो उनसे पूछना चाहता हूँ ना कि कुरान में जो लिखा हुआ है वो उन्होंने पढ़ा नहीं क्या? वो कुरान की हदायतें बताते हैं कि हमारे में ये लिखा, नूर मिलेंगे, फलाना क्या मिलेगा भाई? तुमने वो नहीं पढ़ी जो नूपुर जी ने बताया। आज तुम अपनी हदायत को कुरान को बता रहे हो कि नहीं हमारे वो उसमें है ही नहीं, तो उन्होंने कोई गलत बयान नहीं दिया ऐसा। लेकिन हाँ, अगर उन्हें कोर्ट ने उन्होंने को माफ़ी के लिए बोला तो वो एक बार माफ़ी मांग भी चुकी है, उसके बाद भी हत्याएं क्यों? सीधा सीधा पूछना चाहता हूँ कि हत्याएं क्यों हो रही है उनकी। और एक
तो ऐसे लोगों को क्या संदेश देना चाहते हैं जो धार्मिक भावनाएं भड़का रहे हैं इस मुद्दे पर?
मैं ऐसे लोगों को सीधा सीधा कहना चाहता हूँ कि धर्म में क्यों बट रहे हो, धर्म में क्यों बटना है? अगर आज वे अगर एक चीज़ को इतना लेके बैठते हैं तो क्या ओवैसी हमारे धर्म को गालियाँ नहीं देता? कौन गालियाँ नहीं देता हमारे धर्म को, बताइए ना। कांग्रेस पार्टी से लेके ओवैसी तक लेके और ये आम आदमी पार्टी, सब धर्म को गालियाँ बकते हैं हमारे, कौन सा आगे नहीं आ रहा? मैं एक पार्टी की बात नहीं कर रहा, मैं एक सनातनी हिंदू की तरफ से बात कर रहा हूँ कि ये क्या हो रहा है हमारे देश में। मैं उनको लेके बात करना चाह रहा हूँ। धर्म में क्यों बट रहे हो? आज अगर तुम एक मुट्ठी में हो तो तुम्हारा सब कुछ है, अगर आज तुम अलग अलग हो तो तुम kanhaiya lal हो, ये मैं बताना चाह रहा हूँ। तो मैं यही कहूँगा जितने भी सनातनी हैं भाई इकट्ठे रहो, कोई फायदा नहीं इन चीज़ का कि मैं हिंदू, मैं जाट, मैं सिख, मैं ब्राह्मण, क्या। अरे एक हिंदू बनो ना पहले, हिंदू के बाद जो तुमसे होता है वो तुम करो ना।
तो सर, एक हिंदू बनने की बात की जा रही है, क्या उद्देश्य है? मतलब लोग बटे हुए हैं, क्या कारण है?
सर, हमारा सीधा सा सिद्धांत है कि मेरा नाम विक्की ठाकुर, मैं जैन कॉलोनी का निवासी हूँ।
नाम बता दीजिए एक बार।
अभी की घटना मैं बताता हूँ, इसका रीज़न सबसे बड़ा ये है कि अभी परसों की बात है, मटियाड़ा गांव में एक भाई को कुछ मोमडन लोगों ने, सीधा सीधा बोलना है कि कुछ मोमडन लोगों ने भाई के कई चाकू मारे, सर पे ईंट मारी। तो अब सीधा सीधा सा संदेश ये है कि भाई पीछे से बाहर मत करो, आगे आ जाओ। और ये संकल्प सभा का जो हमारा कार्यक्रम है, आज हम ये शपथ लेते हैं कि ना ब्राह्मण, ना जाट, ना ठाकुर, ना कोई और कास्ट, हम सिर्फ एक हिंदू हैं। हिंदू के नाते हम ये शपथ लेते हैं कि भाई सारे एक हो जाओ। और कल को पर जो मटियाड़ा में कांड हुआ है, अब वो कहीं और ना हो। तो बस यही सिद्धांत है। इसीलिए हम एक यहाँ पे एक संकल्प सभा लगी गई है कि हम सब यहाँ पे एक संकल्प लेंगे ताकि कोई ये ना कहे कि मैं ये हूँ और मैं वो हूँ, सब हाथ में आ जाओ, ताकि कल मटियाड़ा में हुआ है, आजकल वो जैन कॉलोनी में ना हो, कल को हमारे घर पे या किसी भाई के घर पे या आपके घर पे ये चीज़ ना हो। तो सीधा सीधा यार एक ही बात बताओ ना, तुम पत्थर ही क्यों मारते हो भाई? कभी सेना को पत्थर मारते हो, कभी भगवान के ऊपर पत्थर मारते हो, अब हमारे ऊपर पत्थर मारते हो, अब पीछे से गला रेत रहे हो। तो इनसे हम दोस्ती करें, इनके भाईचारा मिलाएं।
उनकी तरफ से भी आरोप लगाया जाता है, जैसे जब वो ताज़िया निकालते हैं, मुहर्रम होता है, तो उस टाइम पे हिंदुओं की तरफ से पथराव किया जाता है।
आज तक आप मुझे बता दो, एक वीडियो दिखा दो कहाँ दिया है। आज तक हमारी जितनी भी निकली है, श्री राम की हो, किसी भी प्रोग्राम हो, उस पर खूब पत्थर उन्होंने मारे हैं। करौली आप देख लो, आप यहाँ दिल्ली में ही देख लो, ज़्यादा दूर क्यों जा रहे हो? बताओ, एक भी मुझे बता दो, वीडियो दिखा दो कि भैया इनके ताजिया में या किसी में हिंदू ने एक भी किसी ने हंगामा करा हो। ये कौम ही ऐसी है भाई।
पर अब nupur sharma का जब हिंदू समर्थन कर रहे हैं सोशल मीडिया पे इतना ज़्यादा, तो उन्होंने नबी की शान में गुस्ताखी, उनका अपमान किया, ऐसा कहा जा रहा है, तो नहीं शेयर करनी चाहिए ना ऐसी पोस्ट। तो
भाई एक बात बताओ ना, ये मोमडन सलमान खान है, मोमडन है ना, ये हिंदुओं के ऊपर ऐसी फिल्म बनाते हैं। पीके आपने देखी, उसमें क्या है, हिंदुओं के मंदिरों का अपमान, भगवानों का आमिर खान ने अपमान किया है ना।
आमिर खान।
तो ये सब कुछ कर सकते हैं, इनको आज़ादी है, हमें आज़ादी नहीं है। क्यों भाई? हम हिंदुस्तानी नहीं है, ये हिंदुस्तानी है।
पर धार्मिक भावनाएं तो आहत हो रही है ना इस आज़ादी से।
हमने शुरुआत नहीं करी ना, शुरुआत इन्होंने करी है ना। एक भी मज़ार की ये नहीं दिखाते। इनका अल्लाह कहाँ चला जाता है मूवियों में, उसके ऊपर तो कुछ नहीं दिखाते। ये भगवान को भगा रहे हैं पीछे, ये अपने अल्लाह के ऊपर एक भी बनाई इन्होंने मूवी बनाई नहीं बनाई ना। हमारे मंदिरों को तोड़ता हुआ दिखा देंगे, अरे अपनी मज़ारों को तोड़ के दिखाओ ना। क्यों भाई ऐसा क्यों? सिर्फ एक ही धर्म को टारगेट करोगे, क्यों करोगे भाई?
तो क्या संदेश है ऐसे लोगों के लिए आपका?
आप ऐसे लोगों के लिए सीधा सा संदेश है, अब छोड़ेंगे नहीं। अगर अब की बार ऐसा हुआ ना तो अब सहेंगे नहीं, बहुत सह लिया। अब ये हिंदुस्तान जाग गया है, हिंदू जाग गया है, हिंदू एक होने लगा है, तो इनको खुली चुनौती है, अब छोड़ेंगे नहीं। अब जय श्री राम।
इस वक्त भारतीय जनता पार्टी के नेता सुरेंद्र मटियाला जी हमारे साथ मौजूद हैं। सर, जो nupur sharma का बयान दिया गया उसके बाद भाजपा ने उन्हें निष्कासित कर दिया, अब देख रहे हैं कि कई भाजपा के नेता उनके समर्थन में भी आ रहे हैं, तो ऐसा क्या कारण है इसके पीछे?
nupur sharma ने कोई गलत बात नहीं कही है, उन्होंने जो कहा है वो किताब में लिखा हुआ है, वो कहा है। लेकिन आज जो देश में माहौल बन रहा है वो देश का माहौल बिगाड़ने के लिए ये सारी बातें ली जा रही हैं, क्योंकि विपक्ष जो है, विपक्ष की भी भूमिका मुस्लिम धर्म के साथ में वोट लेने के लिए वो चल रहे हैं। तो nupur sharma ने कोई गलत बात नहीं कही है, लेकिन जिस तरह से ये हत्याएं हुई हैं, ये हत्याएं जो तालिबानी अपना वीडियो बनाते थे और गर्दन काटते थे, विचार करने की बात ये है कि इन्होंने हिंदुस्तान में रहते हुए, भारत में रहते हुए तालिबानी जो मानसिकता अपनाई है, इससे आज पूरे देश में रोष है और गुस्सा है ना, तो झगड़े में कुछ लोग झगड़े मर भी जाते हैं, ये चीज़ें अलग होती हैं, लेकिन जिस तरह से इन्होंने वीडियो बनाया और गर्दन काटी है, इससे पूरे देश में ये लग रहा है कि जिस तरह से अफगानिस्तान में लोगों ने कब्जा किया है और लोग काट ऐसे ही वीडियो बनाए हैं और काटे हैं, तो तालिबानी सोच को ख़त्म करने के लिए आज संकल्प सभा रखी है।
हाँ जी, आतंकवाद फैलाया। तो जिन लोगों की सर ऐसी सोच है जो हिंदुओं के खिलाफ कहें कि काम कर रहे हैं, तो ऐसे लोगों के लिए क्या संदेश है आपका?
ऐसे लोगों का यही है, देखो सबसे पहले तो इंसान जो है वो इस इंसानियत के नाते रहना चाहिए। आप किसी भी धर्म में रहें, चाहे हिंदू हो, चाहे मुस्लिम है, ईसाई है, जो कुछ भी है, लेकिन पहले आप इंसान हो। इंसान के नाते आप ये चीज़ सोच सकते हैं कि मैं जो करने जा रहा हूँ वो ठीक है या गलत है। हमारी बहन nupur sharma ने बयान दे दिया, ठीक है, आप भी कोई बयान दे सकते हैं। बातों की लड़ाई थी, बातों की लड़ाई को ये हथियारों पर गर्दन काटने पर क्यों लिया है?
क्यों ले आए, सही बात है।
ये आज जो पूरे देश में संकल्प सभाएं चल रही हैं, ये इसलिए है कि हम हिंदुओं को जागरूक करें और बताएं कि क्योंकि हिंदू धर्म एक ऐसा धर्म है कि ये तो चींटी को भी नहीं मारता है, इसलिए हमने जागरूक करना होगा और बताना होगा कि अगर हमारे पर अत्याचार होंगे तो हम उस अत्याचार का मुकाबला करेंगे। और जैसे हमारे दो भाइयों की गर्दन काटी है, ऐसे आगे भी ना हो, इसलिए हम होशियार रहें और लड़ने के लिए तैयार रहें, क्योंकि अगर आप लड़ाई कोई ख़त्म करना चाहते हैं तो आपको लड़ने के लिए तैयार रहना पड़ेगा और लड़ना होगा।
जी सर, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम मदन मोहन गुप्ता है, उत्तम नगर दिल्ली।
आज के इस जो देश में परिस्थिति बनी हुई है, इस पर क्या कहना है आपका?
आज का उद्बोधन देखा आपने, हम तो सबकी घर वापसी होगी, जब सनातन मजबूत होगा तो सब वापस होंगे। आज इस्लाम हो, साम दाम दंड भेद, साम का प्रतीक है सनातन संस्कृति, दाम का प्रतीक है पश्चिमी सभ्यता, दंड का प्रतीक है इस्लामिक सभ्यता, भेद का प्रयोग तीनों करते हैं। जब दाम और दंड ने दोनों ने सनातन संस्कृति को दबाने की कोशिश की ताकि उनका वर्चस्व से वो राज कर सके। ईस्ट इंडिया कंपनी का राज जो आज भी चल रहा है, 15 अगस्त 1947 को इसीलिए कहा गया था आज़ादी अभी नहीं मिली है, आज़ादी अभी अधूरी है।
पूर्णतः आज़ादी कैसे आएगी सर फिर?
आज़ादी का मतलब है freedom without self control is suicidal, self destructive and injurious. हम उस आज़ादी पे जिसमें अपने ऊपर स्वयं नियंत्रण रख के दूसरे के हितों का ख्याल रखेंगे वह आज़ादी होगी। और सनातन संस्कृति का मतलब वही है। उस आज़ादी के लिए अभी हमारे को प्रयास करने हैं। मंदिरों को मतभेद निवारण केंद्र की तरह काम करना पड़ेगा, परिश्रम एक पूज्यते विश्वविद्यालय का काम करना पड़ेगा। मंजिल अभी बहुत है। 15 अगस्त 2022 को भगवान ने चाहा तो भारत के संविधान से इंडिया शब्द निकाला जाएगा और भारत का नाम सिर्फ भारत ही होगा। उसके बाद रचनात्मक कार्यों के लिए हम आगे बढ़ पड़ेंगे।
nupur sharma के बयान पर क्या कहना है सर आपका?
nupur sharma के बयान में कोई गलती नहीं है, लेकिन हमारे को ताकत तोल के बोलनी चाहिए, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को ने उनको निकाल दिया, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को nupur sharma की ज़रूरत है, nupur sharma को भारतीय जनता पार्टी की ज़रूरत नहीं है। nupur sharma को सनातन संस्कृति को एक करने का प्रयास करना है, वो काम बहुत अच्छी तरह हो रहा है। परमात्मा ने उनके माध्यम से सनातन संस्कृति को एक करने का प्रयास किया है। और भारतीय जनता पार्टी पार्टी लेस डेमोक्रेसी की हमें अभी आगे बात करनी है, पंचायत सशक्तिकरण की बात करनी है, विकेंद्रीकरण सत्ता और उत्पादन की बात करनी है। हमको अपनी सत्ता जो है अपने हाथ में परिश्रम पूज्यते के नाम से लेनी पड़ेगी और हमको अपना स्वनियंत्रण करना पड़ेगा।
जी सर, क्या नाम है आपका?
मैं पूरन प्रधान, जैन कॉलोनी पार्ट सेकंड और थर्ड से।
सर, अब यहाँ पर एक संकल्प सभा का आयोजन किया जा रहा है, क्या उद्देश्य है इसके पीछे?
ये हमारा संकल्प सभा का उद्देश्य है कि जितने भी हमारे सनातनी भाई हैं वो जातिवाद में ना भटके, जातिवाद में ना भटके, एक सनातनी होकर और ऐसे जिहादियों की जो ताकत के साथ एक संघर्ष किया जाए, उस संघर्ष के लिए ये संकल्प सभा है। जो हम लोग जातिवादी में न भटके और अपने और अपने परिवार की, अपनी बहन बेटियों की रक्षा कर सकें, जिससे कि आज कन्हैया जी और उमेश जी के ऊपर जो हमले हुए हैं, उनको जान से मार दिया है, निर्मम हत्या की है उनकी, ऐसी हत्या हमारे आसपास ना हो। तो मैं आपके माध्यम से स्वराज ये जो नेटवर्क है, मीडिया नेटवर्क है, इसके माध्यम से ये कहना चाहूँगा कि हम लोग सनातनी तो हैं, 100 करोड़ सनातनी होते हुए हम उन जिहादियों का मुट्ठी भर 10% जिहादियों का सामना नहीं कर पाते, तो हम लोगों को एक होना पड़ेगा। और उसी विषय में ये संकल्प यात्रा है जिसमें सारे हिंदू भाई आए हुए हैं। और मैं स्वराज मीडिया का भी बहुत बहुत धन्यवाद करूंगा कि ये लोग यहाँ हमारे यहाँ पे आके जो हमारी एक संकल्प यात्रा, जो संकल्प सभा है, उसको बल देने के लिए आप आए हो। आपका मैं बार बार धन्यवाद देना चाहता हूँ। और आप ऐसे ही हमारे जो हिंदूवादी लोगों की आवाज़ उठाते रहोगे तो हो सकता है आज नहीं हम कल एक होंगे और हम इन जिहादियों का, जो मुट्ठी भर जिहादी हैं, इनका हम प्रतिकार कर सकें, जिससे कि आज हमें एक तरफा मात्र 30% होते हुए एक तरफा ये लोग हमें प्रताड़ित करते रहते हैं। हमारी बहन बेटियों के लिए खतरा है और हमारे समाज के लिए खतरा है, हमारे हिंदुत्व के लिए खतरा है। तो मैं आपके माध्यम से यही कहना चाहूँगा कि जितने भी लोग हैं, जितने जिहादी मानसिकता हैं, ये हमारा देश का बंटवारा जो हुआ था केवल धर्म के आधार पर हुआ था। जब देश के आधार पर बंटवारा हुआ तो यहाँ मुसलमानों की हमको ज़रूरत नहीं है। और अगर रहना है किसी को तो भाईचारे के साथ हमारे साथ मिलके रहेंगे तो यहाँ रहें, वरना उनके लिए हिंदुस्तान में कोई जगह नहीं है, वो पाकिस्तान में जा सकते हैं। हिंदुस्तान जिंदाबाद, हिंदू एकता जिंदाबाद।
और ये सनातन धर्म जिंदाबाद।
तो आपने तमाम लोगों की बात सुनी जो यहाँ पर एकत्रित थे। सबका यही कहना है कि जिस प्रकार से देश में आए दिन धार्मिक भावनाओं को लेकर आहत होने पर हत्याएं कर दी जाती है, कहीं ना कहीं वो बहुत ज़्यादा गलत भी है और पूरे देश में और दिल्ली में ख़ास तौर पर इस चीज़ को लेकर विरोध प्रदर्शन भी किया जा रहा है। यहाँ पर भी जो लोग थे काफ़ी ज़्यादा उत्तेजित थे, इस चीज़ को लेकर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा और रोष लोगों के मन में भरा हुआ था। मैं जानना चाहूँगा हमारे ऑडियंस के इस मुद्दे पर क्या विचार है, वो आप हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से ज़रूर बताएँ। इस वीडियो को आप लोग तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और दिल्ली शहर से जुड़ी तमाम खबरों को पाने के लिए अपने चैनल Swaraj Media Network को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और कोई इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आप लोग मिस ना कर दें, उसके लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। कैमरा पर्सन साक्षी के साथ मैं Aayush sharma और आप देख रहे थे Swaraj Media Network.